भारतिय अंतरिक्ष एजनसी इस्रो का जोश हाई है मिशन चंद्रियान 3 बिलकुल सटिक आगे बढ़ रहा है शुरुआत से लेकर अब तक इस्रो को हर प्रोसेस में सफलता हासिर हुई है पिछले कई दिनों की तरह मिशन के लिए गुरुवार का दिन भी बेहद खास था इस्रो ने चंद्रियान 3 से जुड़े कई बड़े अपडेट दिये सब कुछ यूजना के अनुसार चला तो 23 अगस्त को इतिहास रचुदा इसी दिन चंद्रमा के दक्षिद रूपर चंद्रियान 3 की सौफ्ट लैंडिंग की प्लानिंग की गई है भारत का महतो कांची मोन मिशन चंद्रियान 3 अपने आखरी पड़ाओ पर है लेकिन ये पड़ाओ काफी एहम है पूरी दुनिया की नज़र भारत की इस मोन मिशन पर है चंद्रियान 3 के साथ भेजा गया विक्रम लैंडर ठीक तरीके से चंद की ओर बढ़ रहा है सफल डी बोश्टिंग के बाद शुक्रवार को लैंडर मोडल चंद के और करीब पहुंच गया अगला हफ़ता भारती साइंस जगत के लिए बेख़त खास होने वाला है दरसल भारत का एहम अंत्रिक्ष मिशन चंद्रियान 3 चंद की जमीन पर उतरने वाला है बताया जा रहा है कि चंद्रियान 21 और 23 अगस के बीच चंद की जमीन पर लैंड करेगा और इतिहास के पन्लों में अपना स्वर्णिम नाम शामिल करेगा ये भारत के लिए इतलावता एहम है मिशन है लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस तरह के मिशन से वाल ट्रैफिक जाम जैसे हालात है वा क्या है कि जिस तरह भारत ने अपना मिशन भेजा है वैसे ही कई देशों ने भीजा है और चांद की ओर्बिट में दूसरे देशों के भी कई मिशन है जो जल्द ही चांद की धर्थी पर लेंड करने जा रहे हैं ऐसे में जानते हैं कि चंद्रियान के अलावा अभी लाइन में कितने मिशन है जो जल्दी ही चांद पर लेंड करने का है। इसके बाद आप समझ पाएंगे कि अब अंत्रिक्ष में भी किस तरह भीड रहने लगी है और अंत्रिक्ष का महाल कैसा है। बतादे कि नासा के लूनर रिकॉर निन्स और्बिटर को 2009 में लॉंच किया गया था और इसके जरीए चांद के सर्फेस का मैप पता लगने की कोशिस की जा रही है। इसके अलावा आर्टेमीज के पी वन और पी टू मिशन जून 2022 के लूनर और्बिट में है। इसके साथ ही नासा का कैप्स्टोन इनारेच और्बिट में है। इसके साथ ही अब जल्द ही रूस का लूनर पचीस मिशन लॉंच हो गया है जो 16 अगस्त को चांद की और्बिट में परवेश कर सकता है। इसके जरीए चांद के साथ पोल को एकस्पलोर किया जाएगा और ये भी चंदरियान के कुछ समय बाद ही चांद पर लैंड करेगा। वीडियो डेस्क अमरुजाला टॉट कॉम अमरुजाला अब आपके टीवी पर भी अपने स्मार टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें अमरुजाला चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताजा खबरें वो भी HD क्वालिटी में और हाँ बैल आइकन दमाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घरूजाला निश करें और देखें ताजा खबरें वो भी HD क्वालिटी में और हाँ बैल आइकन दमाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घरूजाला निश्पक्ष निर्भी निरंदर